नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज हम Jeremy Bentham को डिस्कस करने वाले हैं, इनके Utilitarianism को समझने वाले हैं, उपयोगितावाद के सिद्धांत को। इन्हें फादर ऑफ Utilitarianism कहा जाता है। इन्हें पढ़ना इसलिए जरूरी है क्योंकि बिना इनको समझे हम जेएस मिल को नहीं समझ सकते। तो इसीलिए चलिए Jeremy Bentham के Utilitarianism के प्रिंसिपल को समझने का प्रयास करते हैं। ये कुछ नोट्स हैं, लगभग सभी नोट्स मेरे पास अवेलेबल हैं, तो ये प्रोसेस है खरीदने का, अगर आप चाहें तो आप परचेस कर सकते हैं। जो Jeremy Bentham थे यह ब्रिटिश थे, ब्रिटेन से बिलोंग करते थे। इन्हें, जैसा कि मैंने कहा, इन्हें Utilitarianism के फादर के तौर पर जाना जाता है। यह एक दार्शनिक थे, एक फिलोसफर थे, एक जूरिस्ट थे, अर्थात कानून के विद्वान थे, और साथ ही साथ एक सोशल रिफॉर्मर और एक्टिविस्ट भी थे। इन्होंने उस समय के जो जेल्स थे उनको सुधारने में काफी अहम भूमिका निभाई है। कैदियों के साथ बहुत बर्बरता की जाती थी, काफी ज्यादा दुर्व्यवहार किया जाता था, इसको ठीक करने में इंग्लैंड में इनका काफी अधिक योगदान रहा है। यह एक एडवोकेट भी थे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ Utilitarianism को कॉम्प्रिहेंसिव बनाने के लिए इस थ्योरी को उन्होंने कुछ समय के लिए अपने लॉ के प्रैक्टिस को त्याग दिया था। तो इससे आप इनका डिटर्मिनेशन समझ सकते हैं कि ये Utilitarianism के प्रिंसिपल के पीछे किस हद तक दीवाने थे। एक दो चीजें और आपको जाननी जरूरी है। जो जेम्स मिल थे, जेम्स मिल देखिए जेएस मिल के पिता का नाम है। जेएस मिल का पूरा नाम है John Stuart Mill. James Mill उनके पिता का नाम है। ये जो जेम्स मिल थे ना और ये Jeremy Bentham, दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। अब एक तरह से जेएस मिल के Jeremy Bentham क्या हुए, अंकल हुए। अब पापा के दोस्त लोग जो आते हैं उन्हें हम अंकल्स कहते हैं। अंकल्स तो ऐसे सब बहुत खराब ही होते हैं, हमेशा टांग खींचते हैं, बट ये Jeremy Bentham साहब शायद अच्छे रहे होंगे। जेएस मिल इनसे काफी ज्यादा प्रभावित थे। जेएस मिल इन्हें इनफैक्ट अपना गुरु मानते थे और इनसे काफी बार ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश करते थे। जेएस मिल Jeremy Bentham के बारे में लिखते भी हैं कि Jeremy Bentham जो है वह समाज में बदलाव को समर्थित, स, स, समर्थन देने वाले फिलोसफर्स में से एक थे, प्रोग्रेसिव फिलोसफर थे। वह स्टेटस को के बिल्कुल खिलाफ थे। जो यथास्थिति जो है समाज में उसको बदलना चाहते थे, स्टेटस को। स्टेटस को मतलब जो प्रेजेंट सिचुएशन होता है इसे हम स्टेटस को के नाम से जानते हैं। वह एक प्रोग्रेसिव फिलोसफर थे। अब आगे समझने की कोशिश करेंगे। ये इनके कुछ पुस्तक हैं, Jeremy Bentham के बुक्स हैं, इनको जरूर याद कीजिए। ये कहीं भी पूछे जा सकते हैं, यूजीसी नेट के एग्जाम में, जेएनयू ईई के एग्जाम में, या एमए एंट्रेंस, कोई भी एग्जाम हो कहीं भी आ सकता है। प्लीज याद कीजिए इसको।
उसके बाद Utilitarianism के प्रिंसिपल को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, अगर मुझे दो लाइन में Utilitarianism के प्रिंसिपल को अगर समझाना हो तो मैं आपको यही बताऊंगा कि किसी भी कार्य को, किसी भी एक्शन को सबसे पहली बात नैतिकता के तौर पर जज करना छोड़िए। नैतिकता किसी भी कार्य का मापदंड नहीं हो सकता, सबसे पहली बात। दूसरी बात, हमें उन्हीं कार्यों को प्रमोट करना चाहिए या परफॉर्म करना चाहिए। Only that action should be promoted और परफॉर्म्ड विच होल्ड्स यूटिलिटी। मतलब हमें उन कार्यों को ही करना चाहिए या उन कार्यों को ही प्रमोट करना चाहिए जिनकी कुछ ना कुछ उपयोगिता हो। जिन कार्यों की उपयोगिता नहीं है हमें उन कार्यों को नहीं करना चाहिए। जिन कार्यों का कोई महत्व नहीं है, कोई लाभ नहीं है, हमें उन कार्यों को नहीं करना चाहिए। और यहां हम नैतिकता को नहीं देखेंगे। अगर कोई कार्य अगर अनैतिक है, इमोरल है, लेकिन उस कार्य से अगर आपको लाभ प्राप्त हो रहा है, अगर उसकी उपयोगिता है, तो बिल्कुल उस अनैतिक कार्य को कर डालिए। According to Jeremy Bentham, I am not persuading you for this, right? मैं, मैं आपको इसके लिए बोल नहीं रहा हूं, मैं परसुएड नहीं कर रहा हूं, मैं बस Jeremy Bentham के माइंडसेट को समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर कोई कार्य नैतिक भी है, अगर मॉरल भी है, लेकिन अगर उसकी कोई उपयोगिता नहीं है तो फिर उस कार्य को हम सही नहीं ठहराएंगे, उस कार्य को मत कीजिए। लेकिन अगर कोई कार्य अनैतिक भी है लेकिन उससे लाभ है, उसकी उपयोगिता है, उसका यूज है, वह कुछ यूटिलिटी होल्ड करता है, तो उस कार्य को हम सही ठहरा सकते हैं, उस एक्शन को, उस एक्ट को हम जस्टिफाई कर सकते हैं। ये Utilitarianism का प्रिंसिपल है, इस चीज को समझने का कोशिश कीजिए। उसके बाद Utilitarianism से क्या लाभ हुआ? Utilitarianism ने सभी चीजों को आसान बना दिया, सभी कॉन्सेप्ट्स को, थ्योरीज को। पहले अगर आप पूछते प्लेटो से या फिर एरिस्टोटल से कि राज्य कैसे अस्तित्व में आया, काफी आपको जटिल उत्तर मिलते। अगर डिवाइन राइट थ्योरी के जितने भी समर्थक हैं उनसे पूछते कि राज्य कैसे अस्तित्व में आया, कहते कि भगवान ने राज्य बनाया है। उसके बाद अगर आप सोशल कॉन्ट्रैक्चुअलिस्ट से पूछते, जैसे हॉब्स हो गए, लॉक हो गए, कि भाई राज्य कैसे अस्तित्व में आया जरा बताइए हमें, तो हॉब्स लॉक बोलते कि समाज के सभी लोगों के बीच में एक संविदा हुई, एक एग्रीमेंट हुआ, एक समझौता हुआ और राज्य आया। काफी कॉम्प्लेक्स और जटिल उत्तर थे पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स के। लेकिन Jeremy Bentham से जाकर मिलकर आप पूछिए कैसे राज्य अस्तित्व में आया, Jeremy Bentham बस एक लाइन बोलेंगे, राज्य की उपयोगिता थी इसलिए राज्य अस्तित्व में आया। अधिकार क्यों मिलने चाहिए? क्योंकि अधिकारों की उपयोगिता है, इसलिए हमें अधिकार मिलने चाहिए। अगर वही जॉन लॉक से पूछते तो जॉन लॉक फिर कहानी आपको सुनाते कि जन्म के साथ ही हमें तीन अधिकार दे दिए जाते हैं, right to life, right to liberty and right to property.
इसीलिए हमें ये अधिकार मिलने चाहिए क्योंकि प्रकृति ने दिए हैं। ये ऐसी कोई बात नहीं करती। ये कहते हैं अधिकारों की उपयोगिता है मानव जीवन में, इसलिए अधिकार मिलने चाहिए, बस, और कुछ नहीं। तो Utilitarianism के प्रिंसिपल ने चीजों को काफी ज्यादा सरल बना दिया। अब यहाँ जब मैं उपयोगिता की बात कर रहा हूं तो उपयोगिता का अर्थ क्या है? यहाँ उपयोगिता का अर्थ वह समझाने के लिए हमें Pleasure and Pain की थ्योरी समझाते हैं। बेंथम कहते हैं कि संसार में जितने भी मनुष्य हैं उस, उन्हें प्रकृति ने दो सोवरेन मास्टर्स अर्थात संप्रभु मास्टर्स के अधीन रखा है। वह संप्रभु मास्टर्स हैं Pleasure and Pain. Pleasure मतलब आप मजा कह सकते हैं, पेन मतलब दर्द। और सभी लोग Pleasure को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं, ज्यादा से ज्यादा Pleasure गेन करना चाहते हैं, और पेन अर्थात दर्द को मिनिमाइज करना चाहते हैं। कोई भी Pleasure को ही मैक्सिमाइज करना चाहेगा ना। आपको अगर कोई बोले मैं दर्द दे रहा हूं तो आप दर्द क्यों लेंगे, पेन क्यों लेंगे? और यहाँ मैं जब Pleasure Pain कह रहा हूं तो मैं फिजिकल टर्म्स में बात कर रहा हूँ, मटेरियलिस्टिक टर्म में बात कर रहा हूँ, है ना। जो भौतिक सुख होता है और जो भौतिक दर्द होता है, कोई आपको जब थप्पड़ लगा दे, कोई अगर कुछ बोल दे, तो ये जो दर्द होता है, इस ये मट, जो मटेरियल दर्द होता है इसकी बात कर रहे हैं ये जो Jeremy Bentham है यहाँ पे। तो इनका यही कहना है कि हर एक वह कार्य की उपयोगिता है। अब उपयोगिता का क्या अर्थ है ये समझने का प्रयास कर रहे हैं। ये तो हम समझ गए कि वही कार्य करना चाहिए जिसकी उपयोगिता हो। उपयोगिता हो मतलब उपयोगिता किस सेंस में? तो उपयोगिता का अर्थ है हर एक उस कार्य की उपयोगिता है जो कि Pleasure को मैक्सिमाइज करता हो, ज्यादा से ज्यादा आपको Pleasure प्रदान करता हो और आपके दर्द को, आपके पेन को मिनिमाइज करता हो। तो इसका मतलब हम ये भी कह सकते हैं कि सभी वह नैतिक या अनैतिक कार्य सही है, उन्हें सही ठहराया जा सकता है जो कि Pleasure को प्रमोट करते हैं, और सभी वह अनैतिक या नैतिक कार्य गलत हैं जो कि पेन को प्रमोट करते हैं। अब Pleasure को तो बहुत सारा अनैतिक कार्य भी प्रमोट करता है। अब बहुत सारे अनैतिक कार्य हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, आप समझ सकते हैं मैं किस ओर इशारा कर रहा हूं। तो फिर जानवरों और इंसानों में क्या फर्क हो जाएगा? इसीलिए आप देखिएगा कि इस Utilitarianism को पिग्स फिलॉसफी कहा गया कि सुअर जैसा ये चिंतन है Jeremy Bentham का। और ये जब कहा जाएगा तो जेएस मिल को काफी ज्यादा बुरा लगेगा कि अरे भाई ये तो मेरे गुरु हैं, मेरे टीचर हैं, मेरे अंकल के जैसे थे, इनको सब ऐसे कह रहे हैं। तो इसीलिए ये इस Utilitarianism में चेंज करने का प्रयास करेंगे, जो कि हम जेएस मिल वाले लेक्चर्स में समझने का प्रयास करेंगे। तो आपको इतना समझ में आ गया कि सभी वह कार्य सही है जिससे Pleasure प्रमोट होगा, सभी वह कार्य गलत है जिससे पेन प्रमोट होगा, है ना। अब आगे आप समझने की कोशिश कीजिए। Jeremy Bentham का मानना था कि जो Pleasure है वह सिर्फ क्वांटिटेटिव होता है। क्वांटिटेटिव का मतलब होता है उसे हम आसानी से माप सकते हैं, और क्वालिटी नाम का Pleasure कुछ नहीं होता। Pleasure की कोई क्वालिटी नहीं होती। Pleasure या तो आपको ज्यादा Pleasure हो सकता है या कम Pleasure हो सकता है, आपको ज्यादा मजा आएगा या कम मजा आएगा, आपको अच्छा वाला मजा और खराब वाला मजा, ऐसा कुछ नहीं होता। समझने की कोशिश कीजिए, कोई इंफीरियर या सुपीरियर Pleasure नहीं होता, मतलब Pleasure की कोई क्वालिटी नहीं है। Pleasure के सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी है। क्वांटिटी मतलब या तो ज्यादा Pleasure या तो कम Pleasure. अगर हम बेंथम के शब्दों में कहें तो वह कहते हैं pushpin is as good as poetry. Pushpin एक तरह का लूडो का खेल होता है, ब्रिटेन में खेला जाता था। कहते थे कि लूडो खेलने में भी उतना ही मजा है जितना कविता लिखने या कविता सुनने में मजा है। वही Pleasure आपको मिलेगा दोनों में। लेकिन क्या ये बात सही है? आप खुद सोचने का प्रयास कीजिए। एक इंसान को शराब पीने में भी Pleasure मिलता है और एक इंसान को भगवान की भक्ति में, भजन में, पढ़ाई लिखाई में भी Pleasure मिलता है। तो क्या दोनों Pleasure एक जैसे हैं? क्या दोनों के, क्या दोनों Pleasure का कोई का क्वालिटी का फर्क है कि नहीं है? है, बिल्कुल फर्क है, क्वालिटी का फर्क है। शराब पीने से जो Pleasure मिलेगा वह बिल्कुल इंफीरियर Pleasure मिलेगा, काफी तुच्छ क्वालिटी का आपको Pleasure मिलेगा। और पढ़ाई लिखाई करिएगा, कुछ अच्छा कार्य कीजिएगा, गरीब को दान कीजिएगा, तो उसमें भी आपको Pleasure मिलेगा, अच्छे क्वालिटी का Pleasure मिलेगा, सुपीरियर Pleasure मिलेगा। ये सब बातें बाद में जेएस मिल आकर ऐड करते हैं, लेकिन इनका तो ये मानना था कि Pleasure जो है सिर्फ क्वांटिटेटिव टर्म में होता है, ज्यादा Pleasure कम Pleasure, लेकिन कुछ भी इंफीरियर और सुपीरियर Pleasure जैसा एग्जिस्ट नहीं करता। इनके अनुसार जो शराब पीने से जो म, जो मजा मिलेगा वही आपको कविता लिखने से या कुछ अच्छे कार्य कीजिएगा तो मिलेगा। तो इन्होंने Pleasure को पूरे मटेरियलिस्टिक टर्म में डिफाइन किया है, पूरे मटेरियलिस्टिक थे, भौतिकवादी इंसान थे ये।
ये आगे ये भी कहते हैं, ये तो सब कोई जानते हैं, greatest happiness of greatest number. पहले मैं भी समझता था कि Utilitarianism का मतलब यही होता है, लेकिन देखिए किस सेंस में बेंथम ये बात कहते हैं। राज्य के सेंस में, राज्य को ये कहते हैं बेंथम कि राज्य को ऐसी पॉलिसीज बनानी चाहिए, ऐसे कानूनों को बनाना चाहिए जिसका उपयोगिता हो, जिसका उपयोगिता हो। उपयोगिता का मतलब greatest happiness of greatest number या greatest pleasure of greatest number, जो अधिक से अधिक लोगों को सुख दे, ऐसे कानून बनाने चाहिए। और फिर से मैं कह रहा हूं, जब सुख की बात कर रहा हूं तो पूरी मटेरियलिस्टिक सुख की मैं बात कर रहा हूं, भौतिकवादी, पैसा और भी बहुत सारे चीज इसमें आप इंक्लूड कर सकते हैं। तो राज्य के बारे में इनका यही सोचना था कि राज्य जो नीतियों का निर्माण करेगा, जो कानून बनाएगा, उसे यह सुनिश्चित करेगा कि उसे greatest happiness of greatest number promote हो, अर्थात अधिक से अधिक लोगों को Pleasure मिले और अधिक से अधिक मात्रा में उन्हें Pleasure मिले, ज्यादा ज्यादा Pleasure मिले और अधिक से अधिक लोगों को मिले। ये बोलने का मतलब हुआ greatest happiness of greatest number का, है ना। ये ये भी कहते थे कि Pleasure क्वालिटी में डिफर नहीं करता है। जब Pleasure क्वालिटी में डिफर नहीं करता है और सभी इंसान Pleasure को अनुभव करते हैं, तो इंसान भी क्वालिटी में डिफर नहीं करते हैं, ऐसा इनका मानना था। मतलब ये कह रहे हैं कि जो शराबी Pleasure ले रहा है शराब पीकर, वह सेम Pleasure एक कभी भी कविता लिख के ले रहा है, क्योंकि क्वालिटी में तो फर्क नहीं है। और इसीलिए एक शराबी और एक कवि एक जैसे हैं, एक समान है। अगर इस दृष्टि, देखिए इनको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया है, लेकिन अगर इसका एक दूसरा दृष्टिकोण देखिएगा, ये कहते हैं कि सभी पर्सन क्वालिटी में एक हैं, तो एक तरह से ये भी कह रहे हैं कि सब लोग एक समान हैं, इक्वल हैं, मतलब ये ज्यादा डेमोक्रेटिक है, ये समानता में विश्वास कर रहे हैं, हर एक लोग को समान मान रहे हैं। तो अगर एक अगर आप पॉजिटिव दृष्टिकोण लेने का अगर प्रयास कीजिएगा तो आप इस तरह से भी सोच सकते हैं बेंथम को, और दूसरे तरह से आप ये भी सोच सकते हैं कि क्या बक रहा है भाई, एक शराबी और एक कवि एक, एक समान कैसे हो सकते हैं, दोनों पर्सन एक कैसे होंगे, आप ये भी समझ सकते हैं। तो जो क्रिटिसाइज करते हैं, तो जब हम क्रिटिसिज्म करते हैं तो हम अच्छे पक्षों को भी देखते हैं, बुरे पक्षों को भी देखते हैं। उसके आगे बेंथम जो है राज्य को हस्तक्षेप करने से एक व्यक्ति के जीवन में मना करते हैं, कहते हैं ना, राज्य को एक व्यक्ति के जीवन में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। राज्य को एक व्यक्ति के जीवन में इसलिए हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए क्योंकि राज्य जो है वह Pleasure को इंक्रीज करने के बदले उसको कम कर देगी बंदिशें लगाकर।
बेंथम कहते हैं कि राज्य तभी इंटरफेयर करे, तभी इंटरवीन करे जब वह greatest happiness of greatest number को प्रमोट करना चाहता है। अगर वह greatest happiness of greatest number promote नहीं कर सकता तो फिर हस्तक्षेप ना करे, वही बेहतर है। आगे अगर आप देखिएगा तो बेंथम के लिए ह्यूमन डेवलपमेंट या जो ओनर होता है जिसे हम इज्जत कहते हैं, गौरव कहते हैं एक व्यक्ति का, ये सब चीजें मैटर नहीं करती थी इनके Utilitarianism के प्रिंसिपल में। और जब ह्यूमन डेवलपमेंट मैटर ही नहीं कर रहा है, गौरव मैटर ही नहीं कर रहा है, डिग्निटी मैटर ही नहीं कर रहा है, तो फिर इंसान और जानवर में क्या फर्क रह गया। और इसीलिए जो कालाइल है, इन्हें हम कालाइल प्रोनाउंस करते हैं, जो कालाइल है, कालाइल कहते हैं कि ये जो बेंथम वाला जो Utilitarianism है ये पिग्स फिलॉसफी है, मतलब ये सुअर के जैसे इंसानों को इंटरप्रेट करने की कोशिश की गई है, लेकिन इंसान पिग्स नहीं है। इंसान actually human beings are not animals, right. और इसी के बाद Utilitarianism में जे एस मिल बदलाव करने की कोशिश करेंगे, और कभी-कभी जो Utilitarianism में वह बदलाव करते हैं तो उसके बाद उनकी जो Utilitarianism की थ्योरी है इसको रिविजनिज्म भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने इस Utilitarianism के थ्योरी को रिवाइज किया था। उन्होंने ये माना था कि ठीक है भाई, आप सही बोल रहे हैं, उन्हीं चीजों को प्रमोट करना चाहिए जिसका यूटिलिटी हो, जिसकी उपयोगिता हो, लेकिन बाकी जगहों पर उन्होंने कॉन्ट्राडिक्ट भी किया था। जैसे उन्होंने कहा था कि Pleasure का क्वालिटी भी होता है, सिर्फ Pleasure का क्वांटिटी नहीं होता है। पुष्पिन और पोएट्री जो है अलग-अलग चीजें हैं, शराब पीना और कविता लिखना दोनों का Pleasure अलग-अलग है। इंसान भी जो है वह क्वालिटी में अलग-अलग होते हैं, क्वालिटी में एक जैसे नहीं होते, क्वालिटी अलग-अलग होती है इंसानों की। उन्होंने ये भी कहा था कि राज्य हस्तक्षेप कर सकता है एक मनुष्य के जीवन में, एक व्यक्ति के जीवन में, वेलफेयर करने के लिए, कल्याण करने के लिए लोगों का। तो काफी सारे मुद्दों में Jeremy Bentham से डिफर करते हैं जे एस मिल, और बाद में वह अपना Utilitarianism देंगे। पर यहाँ हम ये हम समझने की कोशिश करेंगे कि Jeremy Bentham ने ये जो थ्योरी दिया तो क्या ये थ्योरी बिल्कुल वाहियात है, इसका कोई काम ही नहीं है? तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट काम है। अगर आप देखिएगा तो Jeremy Bentham का Utilitarianism को आप ठीक है, आप इसमें हजार कमियां निकाल लीजिए, पर इसका लाभ तो जरूर है, इसीलिए आज हम इसे पढ़ रहे हैं। अब आप ये बताइए, अगर किसी की मौत हो जाती है, मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति है, किसी हादसे में मौत उसकी हो जाती है, सरकारी नौकरी में होता है, सरकारी काम से गया होता है, सरकार क्या करती है, मुआवजा देती है।
तो Pleasure और Pain दोनों की कोई क्वालिटी नहीं है अकॉर्डिंग टू, दोनों की कोई क्वालिटी नहीं है अकॉर्डिंग टू बेंथम। कहते हैं कि Pleasure और Pain की क्वांटिटी है, मतलब आप माप सकते हो कि आपको कितना पेन पहुंचा, मतलब इन मॉनेटरी टर्म्स आप बता सकते हो अच्छा मुझे दस लाख का पेन हुआ, अगर दस लाख मुझे दे दोगे तो हमारा जो दुख है थोड़ा थोड़ा कम हो जाएगा। बिल्कुल कम होता है, पैसे से दुख तो कम हो ही जाता है, ये बात को ये जानते थे। अब अगर ऐसा अगर किसी की अगर दुखद वश अगर मृत्यु हो जाए तो उसके फैमिली वाले क्या बोलेंगे कि नहीं ये जो अब आप तो इसकी कभी क्षतिपूर्ति कर ही नहीं सकते। अगर आप सिर्फ क्वालिटी के टर्म में सोचिएगा पेन की, अब क्वालिटी के टर्म में, तो उसको क्या कभी मेकअप किया जा सकता है क्वालिटी के टर्म में? उस इंसान को कभी लाया जा सकता है? नहीं लाया जा सकता। तो रास्ता फिर क्या है? फिर समाज कैसे ऐसे चलेगा? तो आपको क्या करना पड़ेगा, आप उसको कंपनसेशन देना पड़ेगा, आपको उसके परिवार को पेन को नापना पड़ेगा, उसको मापना पड़ेगा, क्वांटिफाई करना पड़ेगा। इसीलिए कहते हैं कि Pleasure और Pain दोनों क्वांटिटेटिव है, क्वांटिटेटिव माप सकते हैं, माप कर आप पता लगेगा अच्छा इसको बीस लाख का पेन हुआ। पेन मतलब पेन इंसान को कैसे होता है, किसी की मृत्यु हो गई घर में, अब हम कैसे पढ़ाई करेंगे, पेन ही तो है एक मानसिक प्रताड़ना, हमारा घर कैसे चलेगा। तो ये जो पेन है, ये पेन कैसे मिटेगा? अगर आपके पास पैसे दे दिए जाएं तो ठीक है, उस इंसान की कमी कोई पूरा नहीं कर सकता, लेकिन आप अब अच्छे से पढ़ सकते हैं, दो वक्त की रोटी खा सकते हैं, एक अच्छा जिंदगी जी सकते हैं, तो आपका पेन कहीं ना कहीं कम तो हुआ। किसी ने आपका मोबाइल तोड़ दिया, अब तोड़ दिया तो क्या आप कहाँ से उस मोबाइल को फिर दोबारा लाइएगा? ठीक है, आपकी बहुत सारी यादें उससे जुड़ी हो, कोई कुछ खास इंसान ने आपको उसको गिफ्ट किया हो, तो आप कहिएगा नहीं अब इसकी तो कुछ पूर्ति ही नहीं हो सकती, अब कुछ नहीं हो सकता, अब हम तुमको पीट देंगे। वैसा नहीं है ना, अब आपको उसको तो क्वांटिफाई करना पड़ेगा कि भाई मेरा इतना का नुकसान हुआ, इतना का नुकसान हुआ तब तो उसका कंपनसेशन मिलेगा, आपको दंड मिलेगा, मुआवजा मिलेगा। तो इसीलिए बेंथम का Utilitarianism, ये जो आज कौन आप देखते हैं कि कंपनसेशन दिया जाता है सरकार के द्वारा, कंपनीज के द्वारा अपने एम्प्लॉयज को, नागरिक को, तो ये इसी कॉन्सेप्ट पे दिया जाता है। फिर पीनल कोड, हमारी जो दंड संहिता है जिसमें लिखा हुआ है कि अगर आप चोरी करोगे तो इतनी साल की सजा मिलेगी, है ना, या आपको इतना फाइन करना पड़ेगा, ये कैसे तय किया जाता है? तो वही फिर से आप क्राइम जो करते हो तो उसको क्वांटिफाई किया जाता है कि आपने इस क्राइम किया तो जिसके साथ आपने क्राइम किया उसको कितना पेन पहुंचा, उसको जितना पेन पहुंचेगा तो उस हिसाब से इस पेन को क्वांटिफाई किया जा सकता है कि देखो इसको इतना पेन पहुंचा, इसको आप इतना फाइन दोगे या इतने पैसे दोगे या फिर तुम इतने साल जेल में रहो तो उसके बाद इसकी भरपाई होगी। तो ये जो पीनल कोड, जो दंड संहिता जो बना, इसी के कॉन्सेप्ट पर बना।
तो इस चीज़ों को आपको ध्यान में रखना, या फिर हमारे, मैं कहना नहीं चाहूँगा, पर अगर हमारे जवान शहीद होते हैं, ठीक है, उनकी क्षतिपूर्ति नहीं कर सकते हम, पर अगर सिर्फ हम क्वालिटी के टर्म में देखेंगे तो ठीक है, क्वालिटी है वहाँ, हम उसे कंपेयर नहीं कर सकते, पर फिर भी सरकार मुआवजा तो देती है पैसे के तौर पे। पैसे के तौर पे मुआवजा देती है तो कहीं ना कहीं पेन ही तो कम करने का प्रयास करती है, उस पेन को वही तो नापती है कि अगर ये इंसान रहता तो इसको कितना Pleasure मिलता है इस फैमिली को, तो उतना Pleasure तो नहीं दे सकते, लेकिन क्या कुछ Pleasure दे सकते हैं, क्या कुछ पेन रिड्यूस कर सकते हैं हम इसका, तो उसको क्वांटिफाई किया जाता है। हाँ, पचास लाख दे दिया जाए या अस्सी लाख रुपए दे दिए जाए या नौकरी दे दी जाए तो फैमिली का पेन कुछ कम हो जाएगा। तो ये चीजें हैं। तो ऐसा नहीं है आप बेंथम को लाख गालियां दे लीजिए, लेकिन बेंथम का कॉन्सेप्ट हम आज भी यूज कर रहे हैं। और बाद में जो इसमें बदलाव लाया गया, मैंने जैसा कुछ आपको बताया कि क्या क्या बदलाव लाया गया, लेकिन आपको सबसे पहले जेएस मिल को समझना पड़ेगा शुरू से, तब आप समझ पाइएगा। उन्होंने कहा कि Pleasure का सिर्फ क्वांटिटी नहीं होता, क्वालिटी भी होता है। जो लोग होते हैं वह क्वालिटी में डिफर करते हैं, सभी लोग एक नहीं हैं, स्टेट को इंटरवीन करना चाहिए, ह्यूमन डेवलपमेंट, ओनर, डिग्निटी, ये सब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी मिल के लिए। तो ये सब कुछ कुछ डिफरेंसेस हैं जो कि आपको मैं उस लेक्चर में समझाने की कोशिश करूंगा। अभी आपको इतना ज़रूर समझ में आ गया होगा उपयोगितावाद के सिद्धांत का कि आपको सिर्फ उसी एक्शन को प्रमोट करना चाहिए जिसकी उपयोगिता हो। उपयोगिता का मतलब जो आपको Pleasure दे। अब वह नैतिक है अनैतिक है वह हमारा डिस्कशन नहीं है। अगर अनैतिक है फिर भी अगर वह आपको Pleasure देता है तो फिर सही है, पर ऐसे तो फिर जानवरों वाली जिंदगी हो जाएगी। बहुत सारी अनैतिक चीजें हैं जो आपको शारीरिक सुख दे सकती हैं, पर फिर एक जानवर और हम लोग जो सिविलाइज्ड लोग हैं समाज में रह रहे हैं उनमें क्या फर्क रह जाएगा। आप समझ सकते हैं मैं किस ओर इशारा कर रहा हूँ। तो यही Jeremy Bentham का Utilitarianism था। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगले लेक्चर में हम जेएस मिल को डिस्कस करेंगे।